दोस्तों Motorola का पिछला कुछ टाइम अच्छा नहीं रहा है क्योंकि जितने भी मुवाइल दाउंच किये हैं वो ज्यादा मार्केट में चल नहीं रहे हैं और इसका एक रीजन ये भी है कि इनके जो फोन होते हैं वो ओबर प्राइज होते हैं इसी वज़े से जो है कोई लेना चाहता है इसको लेकिन अब जो है मोटरोला पूरी वापसी करनी की सयाड़ी में है और एक नया स्मार्ट फोन आप लोगे ला रही है और वो स्मार्ट फोन है दुस्तों Motorola One Power जिसमें आपको बहुत बड़ी बैटरी डिस्प्ले में नॉच और बहुत अच्छा प्रोसेसर द पारे में क्योंकि इसके जो साड़े स्पेक हैं वो टेना में लीक होके सामने आ गए है इस फोन में दोस्तों आपको 6.18 इंच की फुल एजडी प्रेस डिस्प्ले में आपको नॉच भी देखने को मिल जाएगा इस फोन में दोस्तों आपको स्नाप ड्रेगन का 636 का ओक्ता को प्रोसेसर मिलेगा Adreno 509 GPU के सांथ यह फोन तीन वेरियंट में आ सकता है 3GB RAM 32GB स्टोरेज के सांथ 4GB RAM 64GB स्टोरेज के सांथ और 6GB RAM 64GB स्टोरेज के सांथ इसमें जो केमरा होने वाला है दोस्तों 16 प्लस 5 में अपसिल का डूल रियर केमरा आपको मिलेगा पीछे की तरप और फ्रेंट में दोस्तों आपको 8 मेगापिसल का फ्रेंट केमरा देहने को मिल जाएगा बांकि दोस्तों अगर अगर अधर चीजों की बात करें तो इसमें आपको हाइब्रेट सिंस लोड देहने को मिलेगा उसके बाद यह फोन जो है Android 8.1 ओडियो पे रन करने वाला है इ उसमें आपको फेस अनलोग और फिंगर पिन सेंसर भी देहने को मिल जाएगा और इस फोन का वेट जो है दोस्तों तकरीबन 170 ग्राम बताया जा रहा है तो दोस्तों यही कुछ स्पेक के सांथ यह फोन लॉंच होने वाला है अगर हम देखे फोन तो एकदम ठीक ठाक लग बैठरी भी अच्छी है केमरा भी ठीक है प्रोसेसर अच्छा है और डिस्प्ले में आपको नौच का जो ट्रेंड है वो भी मिल जाता है लेकिन मोटर ला को जो प्राइस का रिकॉर्ड है पिछले कुछ टाइम से वह अच्छा नहीं है तो इसकी प्राइस भी मुझे जहां में मुझे जरूर रताइए को में अगर वीडियो अच्छी लगे लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेड जरूर की दिए अपने दूस्तों के साथ मैं मिलता हूँ आप से एड़ी किसी वीडियो में तब तक के लिए अगर आप